Hello my friends, मैं हूँ कविता और आज हम देखेंगे कि बच्चों को जंबल्ड सेंटेंजिस और जंबल्ड सेंटेंजिस कैसे करवाईं और कैसे सिखाईं यू के जी और फॉर्स्ट के स्टेंडर्ड के बच्चों को फॉर्स्ट और बच्चे को जंबल वर्ड क्लियर होना चाहिए कि जंबल का क्या मतलब होता है जैसे उसको एक वर्ड लीजिए कोई भी जैसे वो कैट लिखता है उसको बहूलो कि मैंने उल्डपुल्ट लिखे हैं स्पेलिंग उसे फाइंड ओट करके सही वर्ड को find it करो, that is called jumbled, जैसे लिखाए ter ak, बच्चे को पता है कि cat की spelling क्या होते है, c-a-t उसको jumbled का मतलब career हो गया, कि jumbled मतलब swap करके words इधर उधर रिखेंगे, उसको सही करके, एक letter को एक word बनाना, that is called jumbled words, आज हमका talk है jumbled sentences, sentences क्या होते है एक पूरी line और इसको बनाते हुए बच्चे को ये चार rules समझाईए, पहले कि कैसे करते है, पहले बच्चे को बताईए कोई भी जो sentence है, वो तीन चीजों से बनता है, subject, helping verb और object, ये subject और object में बारे में बच्चा जाके कि first में पढ़ेगा, first उसको पता होना है, ये simple में कि first rule क्या है, कि sentence starts with capital letter, जो sentence है, वो सबसे first वाला letter, word है, जो sentence का, वो capital letter से start होईगा, अब जैसे इस sentence में है, hope I can, अब बच्चे को पता है कि first word क्या है, I, capital है, तो ये word पहले आएगा, that is called I, second is then look at the picture, बच्चे को पहले simple jambered word देने से पहले बच्चे को एक picture दिखाईए, और उसको कहिए कि अब sentence को देखी, इस picture में तिरे को क्या दिख रहा है और फिर उसके बाद करवाईए, look at the picture and find the word, imagine what can happen, एक picture मनलो, कि हमने दिखाया, कि Ramu is tall, ये मनलो एक person, बच्चा draw किया हुआ है, वो बहुत सारा tall, लंबा है, और हमने बच्चे को कि अब बच्चे को देख के आपको क्या समझ आता है, tall Ramu is, बच्चा बताएगा कि अब art capital है, तो sentence इस से शुरू होएगा, और उसके बाद आता है, helping verb, helping verb में क्या आता है, was, word, is, am, are, has, have, had याब बच्चे को याद करवा दीजिए, कि words होते हैं, ये helping verbs होते हैं, लेटर रॉन जाके first में एड़ लाएगा, कि वो क्यों और कहां use होते हैं, और बच्चे को is, am, का difference पता होना चाहिए, कि is, singular के साथ लगता है, are, plural के साथ लगता है, और am है, जो I के साथ लगता है, इसी तरह was, word में, singular है, plural है, and so on, ये दो चीज़े बच्चे को clear होनी चाहिए, UKG level पे, अगर later on, वो सब कुछ करेगा, नैकिं, third one rule is, find the helping word, फिर हमें helping verb ढूणना है, जाने कि ये, is, am, are, was, word, इसमें क्या लगा है, sentence में, is, तो हम क्या लिख देंगे, is, उसके बाद, sentence ends with a, फिर, जो बचा, अब क्या बचा, सिरफ tall, object बचा, उसको हमने लिख दिया, ramo is, tall, अब end, जो sentence है, वो हमेशा, तीन चीज़ों से finish होता है, या तो full stop, इसको period भी बोलते हैं, question mark, और exclamation sign की, अब बच्चे को समझा दीजिए, कि exclamation sign क्या होता है, और full stop क्यों लगाते हैं, exclamation sign, full stop क्यों लगाते हैं, जब sentence खतम हो जाता है, simple sentence, अगर कोई question किया है, तो question mark से end होएगा, अगर कोई surprising है, wow, amazing, what a pleasant weather, तो इसमें exclamation sign होगा, बच्चे को ये बता दीजिए, कि इन तीन चीज़ों का ध्यान रखना है, कि बच्चे को फूल स्टॉप, question mark और exclamation sign को इस लेवल पे बच्चे को सब्सक्राइब लगाते हैं,